हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। आज हम BASICMathpart 2 बीजगणितीय संक्रियाएं के बारे में चर्चाएँ करेंगे। पार्ट 1 में हम पढ़े थे प्रतिशत जांच करना, बेसिक, बेसिक से प्रतिशत जांच करना सीखे हैं। पार्ट 2 में बीजगणितीय संक्रियाओं का बेसिक पार्ट 2 के बारे में चर्चाएँ करेंगे बीजगणित की। जो फ्रेंड्स सभी चैनल को like share subscribe ना किए हों जल्द से जल्द कर लें। बेल आइकन बटन को जरूर दबाएं जिससे कोई भी वीडियो अपलोड होने के पहले सबसे पहले आपके पास पहुंचे। पीडीएफ के लिए हमारा चैनल टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बीजगणितीय संक्रियाएं। हम आज बीजगणित के बारे में चर्चा करेंगे। चर राशियां, अचर राशियां क्या हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं चर राशि क्या है। चर राशियां ऐसी राशियां जिनका मान बदलता रहता है अर्थात निश्चित नहीं होता है, उन्हें चर राशियां कहते हैं। ऐसी राशियां जिनका मान बदलता रहता है अर्थात निश्चित नहीं होता है, उसे चर राशि कहते हैं। जैसे A B C X Y Z, जैसे ए बराबर पाँच, ए बराबर सात, ए बराबर सात हजार होता है। ऐसी राशियां जिनका मान, अ, निश्चित नहीं होता उन्हें हम क्या कहते हैं, चर राशियां कहते हैं। आप लोगों को समझ में आ गया होगा चर राशि क्या है। अब बात करते हैं अचर राशियां क्या हैं। ऐसी राशियां जिनका मान निश्चित होता है अर्थात बदलता नहीं है, उन्हें अचर राशि कहते हैं। यानी ऐसी राशियां जिनका मान निश्चित होता है, निश्चित होता है अर्थात बदलता नहीं है, उन्हें अचर राशियां कहते हैं। जैसे इनका एग्जाम्पल क्या है, एक दो तीन चार अनंत, यानी जैसे पांच है तो पांच का है तो पांच ही रहेगा, एक है तो एक ही रहेगा, दो है तो दो ही रहेगा, तीन है तो तीन ही रहेगा, चार है तो चार ही रहेगा। यानी अचर राशियों में यानी कि इनका मान नहीं बदलता। और चर राशियों में जैसे चर राशि अभी हम पढ़ चुके हैं, जब चर राशि के बारे में चर्चा कर रहे थे, इनका मान हमेशा बदलता रहता है। पांच है सात भी हो जाएगा, सात हजार हो जाएगा, लेकिन अचर राशियों का मान एक है तो एक ही होगा, दो है तो दो होगा, तीन है तो तीन होगा, चार है तो चार ही होगा और पांच है तो पांच ही रहेगा। इनके मानों में कोई परिवर्तन नहीं होगा।
इनका कुछ नियम है। फर्स्ट नियम, समान प्रकार की चर राशियों को आपस में जोड़ा और घटाया जा सकता है, लेकिन असमान प्रकार की चर राशियों को आपस में जोड़ा और घटाया नहीं जा सकता है। यानी कि समान प्रकार की चर राशियों को, यानी समान प्रकार की चर राशियों को आपस में क्या किया जा सकता है, जोड़ा और घटाया जा सकता है, लेकिन असमान प्रकार की चर राशियों को आपस में जोड़ा और घटाया नहीं जा सकता है। ठीक है, जैसे समान प्रकार के चर ए प्लस ए, जैसे ए प्लस ए बराबर क्या हो गया, टू ए, जैसे ए और ए को जोड़ दिए तो हम क्या हो गया, टू ए हो गया। Three A plus two A बराबर फाइव ए, यानी तीन दो कितना हो गया, पांच, पांच ए हो गया। ठीक है, सात ए माइनस फोर ए, अब जैसे प्लस का है ए माइनस का, सात ए माइनस फोर ए, तो सात में चार को घटा देंगे तो सात में चार को घटा देंगे तो कितना आ गया, तीन आ गया, तीन ए आ गया। नौ ए में नौ ए माइनस पांच ए, तो नौ में पांच को घटाने पर क्या आ गया, चार ए आ गया। यानी कि नौ में चार को घटाने पर, नौ में पांच को घटाने पर, सॉरी, नौ में पांच घटाने पर चार ए आ गया। अब बात आती असमान प्रकार के चर। ठीक है, अभी समान प्रकार के चर जो होते होते हैं, यानी समान प्रकार के चर राशियों को आपस में जोड़ा और घटाया जा सकता है। जो समान हो गए तो उनको आपस में जोड़ा घटाया जा सकता है। लेकिन अब क्या बात आई, असमान प्रकार के, यानी असमान प्रकार के चर ए प्लस बी बराबर क्या होगा, ए प्लस बी, यानी जोड़ रहेगा इनके। जैसे कि क्या कह सकते हैं हम, इसका ये कह सकते हैं कि इसका जो आधार है, इन दोनों का आधार जो है तो सेम है। ठीक है, तो असमान प्रकार के चर क्या है, असमान प्रकार की चर राशियों को आपस में जोड़ा और घटाया नहीं जा सकता। जैसे ए प्लस बी बराबर, तो जैसे इसका ए है आधार, इसका बी आधार है, तो यानी कि ए प्लस बी है सेम रहेगा। अब जैसे मान लीजिए फाइव ए प्लस बी बराबर फाइव ए प्लस बी हो गया। अब देखिए इस प्रकार प्लस का हो गया, अब माइनस ए माइनस बी बराबर ए माइनस बी और थ्री ए माइनस बी बराबर थ्री ए माइनस बी, यानी कि हम कह सकते हैं असमान प्रकार के चरों में को जोड़ा और घटाया नहीं जा सकता है। दूसरा नियम है असमान प्रकार की चर राशियों का आपस, असमान प्रकार की चर राशियों को आपस में गुणा और भाग भी नहीं होता, यानी असमान प्रकार की चर राशियों का आपस में गुणा और भाग नहीं होता, यानी मोस्ट है ये सवाल, ये नियम मोस्ट नियम है। इसको देखेंगे जैसे ए गुणे बी बराबर ए बी, ए गुणे बी बराबर क्या होगा, ए बी होगा। अब देखिए ए, ए गुणे बी बराबर ए बी, ए बिंदी बी, ये जैसे बिंदी का मतलब है गुणा करना, जैसे ए गुणे बी, यानी हम इसको बिंदी का मतलब ये नहीं मान लेंगे कि दशमलव है, इसका मतलब है गुणा करना, यानी ऐसी ऐसी चिन्ह रखी रहेगी, या ये जैसे मान लीजिए ए बी लिखा है तो इसका मतलब ए गुणे बी होगा, यानी कि हम कह सके असमान प्रकार की चर राशियों का आपस में गुणा और भाग भी नहीं होता है।
नोट्स है, दो चर राशियों के बीच में कोई भी चिन्ह ना हो तो गुणा का चिन्ह माना जाता है। यानी दो चर राशियों के बीच में कोई भी चिन्ह ना हो तो गुणा का चिन्ह माना जाता है। यानी कि जैसे ए बी बराबर, जैसे ए बी बराबर क्या लिखा, ए गुणे बी लिखेंगे, ए गुणे बी गुणे सी बराबर, तो ए बी सी बराबर A point B point C, तो इसका मतलब होगा ए गुणे बी गुणे सी होगा। ठीक है, ए गुणे बी गुणे सी होगा। जैसे मान लीजिए ए बी, जैसे ए बी लिखा है तो इसका मतलब ए गुणे बी हो गया। यानी हम कह सकते हैं कि यानी कि कोई दो चर राशियों के बीच में कोई भी चिन्ह नहीं, यानी कोई भी चिन्ह नहीं, यहाँ जैसे कोई चिन्ह नहीं दिया है, इसका मतलब है कि गुणा करना है। आपको तो समझ, अच्छे से समझ में आ ही गया होगा। यदि आपको वीडियो समझ में नहीं आएगा तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। नेक्स्ट नियम है, समान प्रकार की चर राशियों का गुणा और भाग निम्नलिखित नियम के अनुसार होता है। यानी कि समान प्रकार की चर राशियों का गुणा और भाग निम्नलिखित नियमों के अनुसार होता है। फर्स्ट नियम है, यदि आधार बराबर है तो गुणा करने पर घात जुड़ जाती। यदि आधार बराबर है तो गुणा करने पर घात क्या होती हैं, जुड़ जाती हैं। आधार जैसे मान लीजिए ए यक्स गुणे ए बाई, तो जैसे ए आपका क्या हो गया, आधार, यानी कि हम कह सकते हैं आधार, आधार कैसा है, बराबर है, तो ए यक्स प्लस बाई यानी जुड़ जाएगा, ए यक्स प्लस बाई हो जाएगा। जैसे ए की घात पांच गुणे ए की घात दो, तो अब देखिए अब इसका आधार जो है तो बराबर है, तो हम क्या करेंगे, एक ए की घात सात यानी कि ए की घात सात हो जाएगा, ए की घात सात गुणे ए की घात पांच। अब देखिए ए ये दोनों आधार हैं, आधार कैसे हैं, बराबर है यानी समान है, तो हम क्या कर सकते हैं कि ए की घात बारह यानी कि सात पांच बारह, ए की घात बारह हो जाएगा। नोट है, यदि किसी संख्या के घात में कुछ भी नहीं हो, नहीं, कुछ भी नहीं है तो घात एक मानी जाती। यानी कि यदि किसी संख्या के घात में कुछ भी नहीं है तो घात एक मानी जाती है। यानी कि हम कह सकते हैं जैसे मान लीजिए यहाँ टू गुणे टू, यानी इसकी घात बराबर क्या होगा, टू हो जाएगा, टू स्क्वायर कर देंगे। जैसे इसकी घात नहीं दी है तो इसको एक मान लेंगे, एक मान लेंगे, तो दो गुण, जैसे आधार क्या है, दो गुणे दो, दो गुणे दो है, और इसकी घात नहीं दी है तो हम घात क्या होती है, जिसकी घात कोई कुछ भी घात नहीं दी रहती उसको हम एक मान लेते हैं, तो एक एक यानी दो, दो की घात दो हो जाएगा। जैसे मान लीजिए यहाँ ए गुणे ए बराबर क्या होगा, ए स्क्वायर हो जाएगा, तो ए की घात एक मान लेंगे, ए की घात एक मान लेंगे, तो ए गुणे ए गुणे ए गुणे ए बराबर ए स्क्वायर, यानी कि इसकी घात नहीं दी रहती उसकी घात को हम क्या मान लेते हैं, एक मान लेते हैं।
नेक्स्ट है, यदि आधार बराबर है तो भाग करने पर घात घट जाती है। यानी कि यदि आधार बराबर है तो भाग करने पर घात क्या होती है, घट जाती है। जैसे यक ए यक्स ए वाई बराबर, अब देखिए ए यक्स ए वाई बराबर A x minus Y, A x A x minus Y. जैसे मान लीजिए यहाँ क्या है, ए सात ए दो। अब देखिए यहाँ क्या होगा, अब आधार तो बराबर है तो ए माइनस पांच यानी सात में दो घटाने पर क्या आ गया, पांच हो गया। ए की घात अठारह, ए की घात सोलह, तो अठारह में सोलह की आधार तो सेम है, आधार दोनों समान है, तो हम क्या करेंगे कि आधार समान है तो अठारह में सोलह घटा देंगे तो ए की घात दो आ जाएगी। यदि आपको वीडियो समझ, समझ में आता है, अच्छा लगता है तो like share subscribe करना ना भूलें, बेल आइकन बटन को दबाना ना भूलें। आपको पीडीएफ, वीडियो का पीडीएफ, कोई सा MP GK, MP police, all exam की पीडीएफ टेलीग्राम को ज्वाइन करिए। टेलीग्राम में learn with CP sir Telegram में नाम से चैनल है, उसको ज्वाइन करिए। ऑल सब्जेक्ट, ऑल सब्जेक्ट का पीडीएफ पाइए। तीसरा नियम है, कोष्टक खोलने पर घात से घात का गुणा होता है, यानी कोष्टक खोलने पर घात से घात का क्या होता है, गुणा होता है। जैसे ए यक्स वाई बराबर ए इंटू वाई, यानी कि यक्स का वाई के साथ क्या होगा, गुणा, यानी कि कोष्टक खोलने पर क्या होता है, हमेशा इसको हम क्या करते हैं, गुणा करते हैं, तो ए यक्स वाई हो जाए। जैसे मान लीजिए ए है तो ए का जैसे है ना, तो ए का तीन कोष्टक दो बराबर, तो जैसे क्या होगा, ए तीन गुणे दो बराबर ए गुणे ए बराबर, जैसे कि ए की घात छह हो जाएगा, तीन दूनी छह, तो यानी ए की घात क्या हो जाएगी, छह हो जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आपके MP police कांस्टेबल में पूछा गया था, 2017 के पेपर से लिया गया है क्वेश्चन। जैसे मझिला कोष्टक माइनस टू माइनस टू घात बंद कोष्टक माइनस टू बराबर आपको प्रश्नवाचक चिन्ह दिया गया है, इसको जांच करना है या हल करना है, तो हम क्या करेंगे, कैसे हल करेंगे। अब इसको हम बहुत आसान ट्रिक के माध्यम से जल्द से जल्द कर लेंगे। जैसे टू फोर बराबर। अब क्या करेंगे? माइनस टू गुणे माइनस टू गुणे माइनस टू गुणे माइनस टू बराबर माइन प्लस सोलह। कैसे कर लिए हम? अब इसको देखना है। इसकी घात जैसे कोष्टक से हम बाहर कर लेंगे तो माइनस चिन्ह तो माइनस आएगा तो माइनस टू आ जाएगा, ठीक है? और दो की घात दो बराबर दो दूनी चार हो जाएगा, यानी चार, यानी कि माइनस दो का कितने बार गुणा करना है? चार बार करना है। तो माइनस दो गुणे माइनस दो गुणे माइनस दो गुणे माइनस दो तो जैसे क्या दो का गुणा दो तो चार चार दूनी आठ आठ दूनी सोलह, यानी सोलह आ गया। अब माइनस चिन्ह को देखेंगे, माइनस गुणा माइनस तो एक, दो, तीन, चार, कितने बार आ रहा है? सम बार आ रहा है। यानी कि माइनस चिन्ह का गुणा करने पर कितने बार आ रहा है? सम बार आ रहा है, इसलिए इसमें सम बार आ रहा है। तो सम बार जब आता है तो उसमें प्लस चिन्ह लिखा जाता है, माइनस चिन्ह को नहीं लिखा जाता। इसको आपको ध्यान देना है कि यदि आपको माइनस सम बार आता है गुणा करने पर तो माइनस चिन्ह नहीं लिखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो की घात पचास का दो गुना क्या होगा? क्या होगा? ठीक है, तो दो का पचास, दो की घात पचास का दो गुना क्या होगा, इसको देखना है। तो दो की घात पच्चीस, तो सबसे पहले यहाँ क्या कर लेंगे, हल कर लेंगे। ठीक है, हल करने के बाद तो सबसे पहले दो की घात पचास, ठीक, का दो गुना क्या होगा, तो यानी गुणा दो की घात एक, जिसकी घात अभी हम पढ़े हैं, जिसकी घात कोई भी नहीं दी रहती उसको हम क्या मान लेते हैं, एक मान लेते हैं। तो अब क्या होगा, तो जैसे दो की घात पचास गुणे दो की घात एक, तो अब क्या कर लेंगे, दो की घात पचास प्लस एक बराबर क्या होगा, दो की घात इक्यावन हो जाएगी। यानी कि हम कह सकते हैं कि यानी यही आंसर आ जाएगा। यानी कि दो की घात पचास का दो गुना क्या होगा, तो दो, दो होगा, तो दो का हम घात क्या मान लेंगे, एक मान लेंगे। कुछ घात नहीं दी रहती तो उसको हम क्या मान लेते हैं, एक मान लेते हैं। तो दो का, दो की घात पचास प्लस एक बराबर दो की घात इक्यावन हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन, ये भी बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। दो की घात पच्चीस का चार गुना क्या होगा, यानी दो की घात पच्चीस का चार गुना क्या होगा। अभी दो गुना पूछ रहा था, अब क्या पूछ दिया, चार गुना क्या होगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ हल डाल लेंगे या सॉल्व कर लेंगे या हल डाल लेंगे। क्या करेंगे, दो की घात पच्चीस गुणे चार। अब देखिए, चार की घात पूछा है तो चार गुना क्या होगा? तो हम क्या करेंगे? दो की घात पच्चीस गुणे दो की गुणे दो, यानी कि दो गुणे दो। तो आप क्या कर लेंगे? अभी हम जैसे नेक्स्ट वीडियो में कर रहे थे तो दो गुणे पच्चीस, यानी क्या इनकी आधार क्या है? समान है। जिनका आधार समान होता है, उनकी घात क्या होती है? आपस में जुड़ जाती हैं। यानी जिनकी घात समान होगा, उनका हम क्या कर सकते हैं? जिनका आधार सेम होगा, सॉरी, जिनका आधार सेम होगा, उनकी घात हम क्या करते हैं? जोड़ लेते हैं। तो दो की घात पच्चीस प्लस दो बराबर तो कहा जी कि दो की घात पच्चीस प्लस दो बराबर कितना हो जी? सत्ताईस हो जी। यानी ए आंसर आ जाएगा। ये आपका, यानी कि दो की घात पच्चीस पच्चीस और दो दिया है तो पच्चीस और दो जोड़ दिया तो कितना हो सत्ताईस, यानी दो की घात क्या हो गया? सत्ताईस हो गया। यानी कि हम कह सकते हैं आधार जिसका सेम होगा तो उनकी घात आपस में जुड़ जाती हैं। जिनका, यानी कि आधार सेम होगा उनकी घात जोड़ दिया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये भी है। चार की घात पच्चीस का आठ गुना क्या होगा? क्या होगा? अब बात आ गई चार की घात पच्चीस का आठ गुना क्या होगा पूछ दिया। सबसे पहले हम यहाँ क्या करेंगे, हल कर लेंगे। चार का पच्चीस गुणे आठ, ठीक है। आप क्या करेंगे भैया, चार का पच्चीस गुणे आठ पूछा है तो आप क्या करेंगे, दो की घात दो कोष्टक बंद कर लेंगे, पच्चीस गुणे दो की घात तीन कर लेंगे, ठीक है। अब क्या होगा, अब क्या होता आपको पता है, पहले ही हमने बता चुका है, बता चुके हैं कि जिसका यानी कोष्टक के कोष्टक लगा है उसका मतलब होता है गुणा करना, यानी इसका मतलब गुणा करना। तो दो की घात कितना आ जाएगी, पचास आ जाएगी, गुणे दो की घात तीन हो गया, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हैं, तो आधार सेम है तो आप लिख सकते हैं कि दो की घात पचास तीन तिरपन, यानी इसका करेक्ट आंसर तिरपन हो जाएगा। अब देखिए हम ये भी कर सकते हैं, दो की घात तीन है तो जैसे हम क्या कर सकते हैं, दो गुणे दो गुणे दो, तो दो एक कम दो दूनी चार, चार कम चार, चार दूनी आठ होता है, तो यानी चार दूनी आठ हो गया, ठीक है। तो यानी कि हम ये सम, आप समझ रहे हैं, आपको वीडियो समझ में आ रहा है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट नियम है चौथा नियम, असमान घात वाले समान प्रकार के चरों का जोड़ और घटाना नहीं किया जा सकता। यानी असमान घात वाले समान प्रकार के चरों का जोड़ और घटाना नहीं किया जा सकता। जैसे यक्स की घात पाँच प्लस एक्स की घात दो, ठीक है, एक्स की घात पाँच प्लस एक्स की घात दो बराबर एक्स की घात पाँच बराबर एक्स घात दो, यानी असमान, यानी हम कह सकते हैं जिसकी घात असमान होगी उनका यानी कि हम जोड़ नहीं जोड़ सकते। दूसरा है यक्स की घात सात प्लस यक्स की घात तीन बराबर यक्स की घात सात प्लस यक्स की घात तीन ही आएगा, ठीक है। यानी कि इसकी घात कैसी है, यानी आधार तो सेम है लेकिन घात क्या है, भिन्न भिन्न है। तो समान घात वाले यानी असमान घात वाले समान प्रकार के चरों का जोड़ और घटाना नहीं किया जा सकता। समान चर, समान प्रकार के चरों का जोड़ और घटाना नहीं किया जा सकता। यानी कि यक्स की घात पांच प्लस यक्स की घात दो, तो यानी कि समान नहीं है तो यक्स की घात पांच प्लस यक्स की घात दो नहीं होगा। यक्स की घात सात प्लस यक्स की घात तीन बराबर यक्स की घात सात प्लस यक्स की घात तीन, ये भी नहीं होगा। अब देखिए जैसे यक्स की घात पांच प्लस यक्स की घात पांच बराबर टू यक्स पांच, कहे जिस संख्या यानी क्या हुआ, समान प्रकार के चरों का जोड़ और घटाना नहीं किया जाए, यानी समान घात वाले, तो समान घात यक्स की घात पांच और प्लस यक्स की घात पांच, तो यक्स की घात पांच है, इसकी भी पांच, यानी इसका आधार सेम है और घात भी सेम है, तो यक्स यक्स क्या होगा, टू यक्स और प्लस घात को लिख दिए तो फाइव एक्स, तो इसका जोड़ यानी कि हम प्लस कर सकते हैं, यानी समान घात वाले, समान घात वाले को का, यानी समान घात वालों को हम प्लस और घट, घटाना कर सकते हैं, यानी समान घात वाले चरों का हम जोड़ और घटाना कर सकते हैं। तो जैसे x five plus x five बराबर टू यक्स फाइव होगा। यदि फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आया हो तो like, share और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसकी पीडीएफ टेलीग्राम में आपको मिल जाएगी, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए। लर्न विथ सीपी सर के नाम से चैनल है टेलीग्राम में, आप उसको ज्वाइन करिए। और यूट्यूब चैनल को like, share और सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन बटन को जरूर दबाएं, जिससे कोई भी वीडियो अपलोड होने के पहले सबसे पहले आपके पास आए। आपको अगले वीडियो में पार्ट थ्री में पढ़ाया जाएगा भिन्न का जोड़, घटाना, गुणा, भाग, बेसिक से पढ़ाया जाएगा। एक एक कोर्स कंप्लीट होने, बेसिक मैथ कंप्लीट होने के बाद आपको चैप्टर वाइज चैप्टर बारीकी से चैप्टर वाइज चैप्टर पढ़ाया जाएगा। इसीलिए जो लोग फ्रेंड्स अभी तक चैनल को like, share, subscribe ना किए हों वो जरूर से जरूर कर लें। ये बेसिक चीजें बहुत आपको आसान, आपको ज़रूर लगता होगा कि सर बेसिक चीज़ें कैसे बता रहे हैं, क्या बता रहे हैं, कैसे समझा रहे हैं। आपको बेसिक चीज़ें पता रहेंगी तो कितनी बड़ी सी बड़ी सवालें आ जाएँगी, आप तुरंत उसको हल कर सकते हैं। यदि आपको बेसिक चीज़ें नहीं पता रहती तो आप सवाल को हल नहीं कर सकते हैं। इसीलिए आपको बहुत बहुत बारीकी से बेसिक बेसिक चीज़ें मैं पढ़ा रहा हूँ। कोई भी आपको बेसिक चीज़ें नहीं पढ़ाता। आपको मैं इसीलिए बेसिक बेसिक क्लास में बेसिक बेसिक पढ़ा रहा हूँ कि आपको बेसिक चीज़ें समझ में आ जाएँगी तो पाँच मिनट की सवाल को आप चुटकियों में दो मिनट में हल कर लेंगे। पाँच मिनट की सवाल को चुटकियों में, यानी चुटकियाँ जैसे नहीं बजाते, चुटकियों में आप हल कर सकते हैं। तो यानी आपको इसीलिए मैं बताया जा रहा है, पार्ट थ्री, यानी पार्ट थ्री में हम आपको भिन्न के जोड़ घटाने गुणे भाग के बारे में चर्चाएँ करेंगे। फ्रेंड्स, आज की क्लास यहीं से बंद की जा रही है। आपको वीडियो पसंद आया हो तो like, share और सब्सक्राइब करना ना भूलें। टेलीग्राम में पीडीएफ पाने के लिए लर्न विद सीपी सर के नाम से चैनल है, उसको ज्वाइन करिए। यदि वीडियो पसंद आया हो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you दोस्तों।